मंडे में हम अपने दर्शकों को फाइनेंस के फंडे में <laughs> फाइनेंशियल टिप्स देंगे, फाइनेंस से रिलेटेड उनको जानकारी देंगे।
बिना फाइनेंस के फंडे के मॉर्निंग शो मंडे का तो अधूरा है। <laughs>
बिल्कुल नहीं हो सकता। तो आज हम लेकर आए हैं, क्योंकि न्यू फाइनेंशियल ईयर हमारा जो है शुरू हो चुका है, तो किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए, कैसे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, कितनी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, कहाँ करनी चाहिए, इन सभी पॉइंटर्स के ऊपर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे साथ स्टूडियो में गेस्ट मौजूद हैं chartered accountant Shubham Goyal ji. Sir, स्वागत है
आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार।
Thank you sir. तो शुभम जी, सबसे पहले यही बताएं कि फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हो चुका है, आम जनता को बहुत ये सवाल रहता है कि financial planning किसे कहते हैं, सबसे पहले तो यही बताइए क्यों ज़रूरी है, उसके बाद में इस बारे में जानेंगे।
जी, बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, financial प्लानिंग कहते किसे हैं कि आपके आने वाले खर्चे, जितने भी आपके लाइफ इवेंट हैं, जैसे आपकी खुद की शादी हो गई, फिर बच्चे हो गए, बच्चों की पढ़ाई हो गई, बच्चों की शादी हो गई, फिर आपका रिटायरमेंट हो गया, ये सारे खर्चे जो भी आएंगे उनके लिए आप कब से प्लानिंग करना चालू कर रहे हैं और क्या-क्या प्लान कर रहे हैं,
शुक्रिया सर। हम्म। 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 जी।
हम्म
जी।
ये तो हो गया financial planning.
जी।
लेकिन मैंने जो आ, मतलब प्रैक्टिकली नोट किया है, अक्सर लोग फाइनेंशियल प्लान तो बना लेते हैं लेकिन उसे एग्जीक्यूट नहीं कर पाते।
जी।
हम्म राइट राइट।
बिल्कुल।
जो गलतियां पिछले सालों में करी है, मेरी तो यही रिक्वेस्ट रहेगी सबसे कि सब इस बार कम से कम जो फाइनेंशियल प्लान आपने पिछले सालों में बनाए हैं उन्हें एग्जीक्यूट करें।
हम्म, एग्जीक्यूशन बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म और हमें अपनी जो financial planning है वो थोड़ी गोल ओरिएंटेड रखनी चाहिए।
हाँ।
जी।
अगर आपको पता है पाँच साल के बाद मेरा बच्चा क्लास इलेवन में आ जाएगा, मुझे कुछ जेई की कोचिंग करानी है, इतने पैसे की मुझे ज़रूरत है, तो आप अभी से उसकी प्लानिंग शुरू करें।
हम्म। हाँ।
जी।
अब जब बात हो ही गई है स्टूडेंट्स की, तो आप कोई ऐसी कुछ हमें एलिमेंट्स के बारे में बताएं जो अगर कुछ बच्चों की फ्यूचर एजुकेशन प्लान कर रहे हैं पेरेंट्स, उसके लिए कौन कौन सी उनके लिए फ़ायदेमंद रहेंगी।
हम्म।
देखिए, अगर इन्वेस्टमेंट टूल की बात करें तो हमारे पास काफ़ी सारे ऑप्शन होते हैं। अगर सिक्योर्ड इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप आरडी का ऑप्शन कर सकते हैं
जी।
हम्म।
कि हर महीने पाँच हज़ार, दस हज़ार, जिस हिसाब से भी आपका बजट है वो आरडी करा लीजिए।
हम्म
हम्म।
थोड़ा रिस्क ले सकते हैं तो आप एसआईपी करा सकते हैं।
हम्म
हम्म।
और अगर सपोज़ होता क्या है कि कभी आपकी सडन इनकम हो जाती है,
हम्म
हम्म।
आपको लगता है कि हाँ इस कोर्स में मेरे पाँच लाख रुपए लगेंगे, मेरे बच्चे के पाँच लाख रुपए लगेंगे, तो हो सकता है पाँच साल बाद उस कोर्स के अंदर आठ लाख रुपए लगने चालू हो जाएं
हम्म बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
हम्म, बिल्कुल।
इन्फ्लेशन की वजह से।
हम्म।
तो पाँच लाख अगर आपके पास आ गए हैं तो उसी की कीमत का मतलब एक एफडी करा लीजिए, या कहीं भी आप कोई भी आपको जो इन्वेस्टमेंट प्लान अच्छा लगता है ना, तो उसके अंदर आप इन्वेस्ट कर दीजिए ताकि वो पैसा सेव हो जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आपके जो गैर ज़रूरतमंद खर्चे होते हैं ना, उसमें वो पैसा खर्च ना हो जाए।
जी। जी। शुभम जी, आपने शुरुआत की, आपने बताया कि इन्वेस्टमेंट, आपने जो शुरुआत किया कि शादी होती है फिर बच्चे होंगे, मैं उससे पहले वाले फेज पर आना चाहती हूँ क्योंकि मुझे, मुझे उसमें पर्सनली अभी बहुत टाइम है।
बिल्कुल ठीक बात है।
<laughs> तो मैं अगर यंगस्टर्स की बात करूँ, यंगस्टर्स की अगर मैं बात करूँ, यूथ के लिए क्या आप टिप देना चाहेंगे, क्या इन्वेस्टमेंट प्लान उनके लिए रहना चाहिए? क्या अगर हम एस I Ps की बात करें वो उनके लिए फ़ायदेमंद है? क्योंकि यंगस्टर्स की, यूथ की अगर मैं बात करूँ तो जो फुली एम्प्लॉयमेंट अभी नहीं आए हैं उस दौर में, तो उनको जो थोड़ी बहुत पॉकेट मनी मिलती है उसको अगर वो धीरे-धीरे सेव करना शुरू करें तो क्या ये एक अच्छा प्रोसीजर हो सकता है उनके लिए?
हम्म।
जी अंशु जी, बहुत आ, मतलब अगर आप यंग एज में इन्वेस्ट करना चालू करेंगे तो इन्वेस्ट भी तो इसीलिए करेंगे, मतलब कोई ना कोई इवेंट के लिए करेंगे।
हाँ। हम्म। जी।
तो आप जितना यंग, अगर मानिए पाँच सौ रुपये भी है ना आपके पास, तो पाँच सौ रुपये की भी आप एस I P कर सकते हैं, आर डी खुलवा सकते हैं।
जी। हम्म।
हम्म, जितना जल्दी शुरू करेंगे उतना ही फायदेमंद रहेगा।
जितना उतना ही अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, जी।
लेकिन देखिए, ये तो आपने इन्वेस्टमेंट की बात करी, लेकिन कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट्स कह लीजिए, इंश्योरेंस कह लीजिए, जो तो मैंडेटरी है ही। अगर आप एक स्तर पे पहुंच गए हैं, इतने आप कमा रहे हैं, तो ये तो आपको करनी ही करनी है। उनके बारे में बताइए कुछ mandatory insurances which everybody must do.
देखिए, दो तो मैंडेटरी इंश्योरेंस हैं ही हैं।
बिल्कुल।
लाइफ इंश्योरेंस में भी टर्म प्लान मैंडेटरी है, बाकी टर्म प्लान के अलावा काफ़ी सारे इंश्योरेंस प्लान होते हैं लाइफ इंश्योरेंस के ही, लेकिन टर्म प्लान आपके लिए बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म
सब आ, मतलब अगर आपकी एज लगभग पैंतीस साल के आसपास है तो एक करोड़ का अगर आपका टर्म प्लान है ना, तो वो पंद्रह बीस हज़ार रुपये का आपको मिल जाएगा।
हम्म राइट, मिल जाएगा।
हम्म।
इसके अंदर ये होता है कि ये सिर्फ एक्सपेंस है, इसमें आपकी रिटर्न नहीं है, लेकिन आपकी फैमिली का फ्यूचर सिक्योर हो जाता है।
हम्म राइट।
और ऐसे ही एक दूसरा इंश्योरेंस होता है हेल्थ इंश्योरेंस।
हम्म
इसके अंदर भगवान ना करे, मतलब वैसे तो सब फिट ही रहें, लेकिन कभी ऐसा कुछ होता है कि आपको हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ जाए या कुछ हो,
हम्म
हम्म।
तो उसके लिए आपकी सारी सेविंग्स लग जाती है।
बिल्कुल ठीक है।
हम्म, हम्म, हम्म। तो जी।
तो उसके लिए आपके पास एक हेल्थ इंश्योरेंस भी होना ज़रूरी है, और
नहीं,
हम्म।
सिर्फ आपका अपना नहीं।
लेकिन कई एस I Ps ऐसी होती हैं जो लाइफ इंश्योरेंस भी होता ही है उनके अंदर, इंश्योरेंस के साथ आपके पास एक कोई रिटर्न का भी प्रावधान है, तो वो ठीक रहते हैं या जो आपने बताया टर्म लाइफ इंश्योरेंस?
देखिए, टर्म प्लान सीधा सीधा इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, लेकिन आप जैसे बात कर रहे हैं एसआईपी की, वो होते हैं कुछ इन्वेस्टमेंट प्लान, इंश्योरेंस कंपनीज कुछ इन्वेस्टमेंट प्लान लिंक करके दे देती हैं, जिसमें कुछ पार्ट तो इंश्योरेंस का
बिल्कुल ठीक है। राइट,
जी।
चला जाता है और कुछ आपका जैसे एसआईपी होती हैं या एफडी होती हैं वैसे फिक्स हो जाता है।
हम्म। तो कुल मिला के कि फाइनेंशियल, हमें अपने फाइनेंस को मैनेज करने के लिए स्ट्रैटेजी की ज़रूरत है, प्रॉपर मैनेजमेंट की ज़रूरत है।
बिल्कुल बिल्कुल।
इसलिए कहा जाता है प्रियदर्शनी कि planning without strategy is just a number, but planning with strategy is just like a dream.
हम्म हम्म true.
Shubham ji, आप आए और आपने इतनी अच्छी जानकारी हमारे दर्शकों के साथ में साझा करी कि हमें अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग किस तरह से करनी चाहिए।
हम्म
साल अभी क्योंकि शुरू ही हुआ है, अभी से अगर हमें पता रहेगा तो हम आगे बहुत अच्छे से इसको कॉप अप कर पाएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कार्यक्रम में जुड़ने के लिए और स्टूडियो में यहाँ पधारने के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।